चले 28th of October 2021 नेक्सस ये से स्पशन लिखा लिजएगा और शुरुबात करेंगे हिमरेखा से एक्जाक्ली है क्या ये तो हिम की नचली सीमा को हिमरेखा कहते हैं अच्छान्सो उच्चावच वर्षण की मात्रा ढाल और इस्थानी स्थलाक्रती में भिन्नताओं के कारण हिमाले के अलग-अलग हिसों में हिमरेखा जो है वो अलग-अलग होती है लिखेगा एक तरफ लिखेगा हिमनद और एक तरफ लिखेगा नदी हिमनद और एक तरफ लिखेगा नदी बंदर पूच यमना बंदर पूछ यमुना बंदर पूछ यमुना बंदर पूछ यमुना बारा सिग्री चिनाब मिलाम गोरी गंगा सियाचीन नुब्रा जेमु तीस्ता सियाचीन हिम्नद के बारे में बात करें तो सियाचीन ग्लेशियर जो है हिम्नद जो है अक्साइट जो है अक्साइचीन के पश्मी गिलगिट के पूरू में लेह के उत्तर तथा नुब्रा घाटी के उत्तर में स्थित है यह भारत के केंद्र शाश्यत प्रदेश लदाक में है इसके बारे में धोड़ी सी डिटेल्स आपको पता होनी चीए लिखेगा सियाचीन ग्लेशियर ब्रेकण में लिखेगा हिमनद आकसाई चीन के पश्मी गिलगिट के पूर्व लेह के उत्तर तथा नुब्रा घाटी के उत्तर में स्थित है और यह भारत के केंद्र शाषित प्रदेश लदाक में है एक रफ्ट के का सागर पुलिन और एक रफ्ट के का राज़ियो सागर पुली नो अरेक्त रफ्रिके का राज्या दीघा पश्चिमंगाल गोपालपुर उडिसा कला गुंट गोवा मरीना तमिल नाडू नेक्स्ट है नेक्स्ट पॉण में लिखेगा कुछ जिनजातियां हैं उनके राजी के बारे में लिखेगा भेटिया उत्तरप्रदेश भेटिया उत्तरप्रदेश खासी मेगाले खासी मेगाले टोड़ा तमिल नाडू संथाल जारखंड संथाल जारखंड नेक्स्ट है तोड़ा जिनजाति जो है उनका मल निवास निलगिरी पहाड़ियां यैं यह भी लुक्रीजे देगा और इसका जो उद्भव है चोटा नागपुर पठार से होता है जारकंड और पश्रिम मगाल में बहती है और इसकी सहायक नदियां है उनमें बर्की हो गया जमुनिया है बराकर है दामोदर नदी पर ही दामोदर घाटी निगम अधारित है इंद्रावती नदी गुदावरी क सहायक नदी है लिखेगा दामोदर नदी हुगली की सहायक नदी है दामोदर नदी का उद्भव चोटा नागपुर पठार से होता है यह जारकंड और पश्रिम मंगाल में बहती है इसकी सहायक नदी है इसकी सहायक नदी है बर्की जमुनिया तधा बराकर है और दामोदर नदी पर ही दामोदर घाटी निगम अधारित है एक तरफ लिखेगा दुवाब और एक तरफ लिखेगा नदिया दुवाब और एक तरफ लिखेगा नदिया बिष्ट दुवाब व्यास और सतलज नदी के मद्या बारी दुवाब बारी दुआब रावी तथा व्यास के मध्या रावी तथा व्यास के मध्या चार्ज दुआब चार्ज दुआब चिनाब तथा जेलम के मध्या चिनाब तथा जेलम के मध्या चिनाप चथा जेलम के मध्या next है next लिखेगा असम की झीलो में असम की झीलो में चंदोबी झील असम की झीलो में चंदोबी झील चप नाला जील खौफ लांग जील आदी प्रमुक है कुछ जील हैं जिनके राजिय या किंदरशाषित प्रदेश के बारें बात कर लते हैं विम्बानाद केरल विम्बानाद केरल लोकटक मडिपूर डल जमुकश्मीर पुलिकट आंद्रदेश तमिल नाड़ु की सीमा पर नेक्स्ट पॉइंट है नेक्स्ट है U-235 के बारें बात करें तो परमाड उर्जा संयंत्रों में विद्ध उत्पादन में U-235 U-235 का प्रयोग किया जाता है U-235 का प्रयोग किया जाता है Edward Taylor के बारें बात करें तो वर्ज 1908 का था हंगरी में जन्म हुआ था इनको हाइड्रोजन बम की जन्म की जनक यानि फादर ओफ हाइड्रोजन बम कहा जाता है नवंबर 1952 में संयूत्रा जमारिका द्वारा प्रथम हाइड्रोजन बम का परेक्षण प्रशांत महासागर स्थिद्ध मार्शल दीप में किया गया था लिखेगा बम हाइड्रोजन बम , थेलर द्वारा विक्सित किया गया था नेक्स स्थ पॉइंट मो लिखेगा www worldwide friend स्वर्डवाइड Web वर्षा के पानी के बारे में बात करें तो वर्षा का जो पानी है वो जलकाशुद रूप है इसका प्येचमान सवन होता है प्रत्वी पर पाए जाने वाले पानी में अमलीता छारी पदार्थ घुले होते हैं जिससे पानी जो है अशुद हो जाता है लिखेगा वर्षा का पानी जलका शुद रूप है जल का शुद्द रूप है वर्शा का पानी जल का शुद्द रूप है इसका पी अच मान 7 होता है प्रत्वी पर पाये जाने वाले पानी में अमली तिथा छारी पदार्थ गुले होते हैं अमली तिधाचारी पदार्त गुले होते हैं जिससे पानी अशुद्ध हो जाता है नेक्स टैम नेक्स पॉइंट है नैटरस आकसाइड के बारे बात करें तो नाइटरस आकसाइड को खास लाफिंग गैस कहते हैं इसे सुमने पर हसी आती है इसे सल्लिक्रिया के समय निस्चे तक मतलब अनस्थीसिया के रूप में प्रयोग किया जाता है लिखिएगा नाइट्रस आकसाइड नाइट्रस आकसाइड को हास से गयस मतलब लाफिंग गयस कहते हैं हास से गयस या लाफिंग गयस कहते हैं या laughing guys कहते हैं इसे सुंगने पर हसी आती है इसे सलिक्रिया के समय निस्चेतक या अनस्थीसिया के रूप में भी प्रयोग किया जाता है एक तरफ लिखेग आमल का नाम और आक तरफ लिखेगा किसमें पाया जाता है ऐसेटिक एसिड सिर्का में चीटी के डंक में चीटी के डंक में, लैक्टिक एसिड दही, लैक्टिक एसिड दही, इसकर्बिक एसिड, इसकर्बिक एसिड आवला, सट्रमफल, टार्टरिक अमल, इमली, अंगूर, कच्चे आम आदी, इमली, अंगूर, कच्चे आम, आदी, इमली, अंगूर, कच्चे आम, आदी, next है next point में लिखेगा इसके रसाइनिक नाम के बारे में बहुत पूचा जाता है तो इस सिर्क्य का वैसे भी रसाइनिक नाम आपको बता है ही acetic acid होता है next point में लिखेगा सनई के बारे में बात करें exactly है क्या सनई तो हरी खाद के लिए सबसे उप्योग तो फसल होती है सनई क्रशी में हरी अवगटित समगरी का उप्योग जब खाद की रुप में किया जाता है तो उसे हरी खाद कहते है मरदा के लगादार दोहन से उसमें उपस्थित पौधों की व्रधी की आवश्यक्तत तो जो है नस्ट हो जाते है और इनकी छट पूर्ती है तू मिट्टी की उपजायू शक्तू को बनाए रखने के लिए हरी खाद एक उत्तम विकल्प है हरी खाद के लिए जो सबसे उपयूक्त फसल होती है वो सनई होती है धैवा है लोबिया है मूंग है उडद है और जंगली नील है तो हरी खाद के लिए सबसे उपयूक्त फसल जो है वो सनई है सनई है next time silver iodide के बारें बात करें तो क्रतिम वर्शा हे तू प्रयूक्त पदार्थ होता है सिल्वर आयोडाइड पहले लिख ली जगा इसके बारे में बाक्राउंड पर थोड़ा सा डिस्कस कर लेता है क्रतिम वर्शा हे तू प्रयूक्त पदार्थ क्रतिम वर्शा हे तू प्रयूक्त पदार्थ silver iodide है next है देखे cloud seeding मौसम में बलाव लाने की कैसी प्रक्रिया है जिसमें बादलो से इक्शानसार वर्षा कराई जा सकती है आंतर पर cloud seeding प्रक्रिया में silver iodide और सुस्क बर्फ जैसी योगिक प्रयोग किया जाते हैं और इन रसायनों का जो हवाई जहाज की जरीए बादलों पर चड़काओ किया जाता है, इसके प्रतिवी से जनरेटर या एंटी एर क्राफ बंदूख होते हैं, इनसे भी इनको बादलों पर छोड़ा जाता है, सिल्वर आयोडाइट क्रिस्टल की सरचना प्राक्तिक बर्फ जैसी ही होती है, नेक्स्ट पॉइंट में लिखेगा, रेडियो धर्मी डेटिंग के बारे में बात करें, लिखेगा रेडियो धर्मी डेटिंग, रेडियो धर्मी डेटिंग प्रक्रिया की सहायता से, प्रक्रिया की सहायता से चट्टानों की आयो का पता लगाया जाता है चट्टानों की आयू का पता लगाया जाता है नेक्स्ट है नेक्स्ट है इयोसिन के बारे में बात करें तो लाल स्याही जो है वो इयोसिन से ही बनाई जाती है लेखेगा लाल स्याही लाल स्याही इयोसिन से बनाई जाती है लाल स्याही इयोसिन से बनाई जाती है नेक्स्ट है लाल रंग सोडियम क्रोमेट द्वारा लाल रंग सोडियम क्रोमेट द्वारा आपूर्थ होता है सोडियम क्रोमेट द्वारा आपूर्थ होता है नेक्स्ट है 1976 की बाद है वर्स 1976 का था 1976 से ही ब्राजिल की सरकार ने गैसुलिन में एथनॉल मिसरित करने कानूनन अनिवारे कर दिया है और एथनॉल बहुत ज़्यदा चर्चा में है बहुत इंपॉर्टन है ये पॉइंट पूछा जा सकता है आगा में किसी भी पेपर में वर्स 1976 से ही वर्स 1976 से ही ब्राजिल की सरकार में ब्राजिल की सरकार ने गैसुलिन में गैसुलिन में इथनॉल मिसरित करना कानूनन अनिवारे कर दिया कानूनन अनिवारे कर दिया एक्त्रफ्लिके गा पादा फार्मोन और एक्त्रफ्लिके गा कार्या पादा फार्मोन और एक्त्रफ्लिके गा कार्या ओक्सिन सिखर प्रधान्ता ओक्सिर सिखर प्रधान्ता जिब्रेलिन कोशिका व्रधी जिब्रेलिन कोशिका व्रधी साइटो काईनीन साइटो काईनीन कोशिका विभाजन अबसिक एसेड व्रधी अवरोधक अबिसिक एसेड वरधी अवरोधक next है CO 1148 CO 1148 गन्य की एक महत्पूर्ण प्रजाती है गन्य की एक महत्पूर्ण प्रजाती है और यह प्रजाती पूर्वी उतरप्देश में मुख्यता पाई जाती है और यह प्रजाती पूर्वी उतरप्देश में मुख्यता पाई जाती है पूर्वी उतरप्देश में मुख्यता पाई जाती है next है next point में लिखेगा article 18 उपाधियों का अंत article 18 उपाधियों का अंत एक तरफ लिखेगा फसल और एक तरफ लिखेगा रोग सर्सो सर्सो सफेद गेरुई सफेद गेरुई सफेद गेरुई बाजरा कंडुवा मुंगफली टिक्का नेक्स्ट है फाल्स इसमट के बारें बात कर रहें तो मिथ्याकंड अथ्वा जूटकंड धान की फसल का रोग है कुछ इंस्ट्यूशन है उनके बारें लिख लिए जगा भारती सबजी अनुसंधान संस्थान वाराणसी केंद्री चावल सोध संस्थान कटक केंद्री चिंडर्डर्गर्श इंस्ट्यूट लगनू चेंडर्डर्गर्श इंस्ट्यूट लगनू रास्टी जी विग्यान केंद्र बैंगलूरू रास्टी जी विग्यान केंद्र बैंगलूरू रास्टी मानसिक विकलांग संस्थान सिकंद्राबाद रास्टी विकलांग मानसिक विकलांग संस्थान सिकंद्राबाद जिला हैद्राबाद जिला हैदराबाद चाहिए 28th of October 2021 Nexus GS is special के लिए तना ही